कई साल पहले एक बाबा गाओं में आये कई लोग अपने दूखों का समदान पुछने उनके पास गए बाबा ने अराम से सबकी परसानियों का हल बताया और शवीर को कहा कि सज्ञम रखो और मेहनत करो एक मेहनत तो ऐसा अराम से चलता रहा एक लोग हर बार उसी समस्या के बारे में सिकायत करने आने लगे बाबा ने सोचा कि कुछ करना पड़ेगा उन्होंने सबको एक फेंड के नीचे बुलाया और एक दिन उसने उन्हें एक चुटकुला सुनाया सभी लोग हासी में जूम उठे कुछ समय पार उन्हें वही चुटकुला सुनाया उन्हें से कुछ ही मुस्कुराए जब उसने तीस्री बार वही चुटकुला सुनाया कोई भी नहीं हसा बाबा मुस्कुराए और बोले जैसे तुम बार बार एक ही मजाग पे हस नहीं सकते वैसे ही एकी समस्या पे बार बार क्यों रो रहे हो कहानी से सिख चिंता करने से आपकी समस्याओं का समधान नहीं हो